Hello friends, this is me Gargi and you are watching your favourite JBT entertainment news channel. जैसे जैसे pathaan फिल्म रिलीज के करीब पहुंच रही है, वैसे वैसे लोग के बीच इसका क्रेज भी बढ़ता जा रहा है। तभी तो जहां ट्रेड एनालिस्ट ने इसको पहले ही दिन 35 से 45 करोड़ की कमाई की फिल्म मान ली है, तो वहीं इससे जुड़े कुछ फैक्ट्स भी नज़र आ रहे हैं जिससे इस फिल्म को ब्लॉकबस्टर होने से कोई नहीं रोक सकता। रिपोर्ट्स की माने तो इस फिल्म का पहला शो मॉर्निंग 9 बजे होगा, वो भी गेयटी गैलेक्सी में। इसके बाद ये फिल्म फुल ऑन एक्शन से भरपूर है और एक्शन भी ऐसे कि शाहरुख और दीपिका ने जुस्तजू से जापानी मार्शल आर्ट सीखी है। जैसे कि सभी ने अब तक किंग खान को एक रोमांटिक हीरो के रूप में ही पर्दे पर देखा है या जुनूनी आशिक के तौर पर, तो इस फिल्म से शाहरुख का 32 साल पुराना सपना पूरा होने वाला है। फिल्म में शाहरुख जबरदस्त एक्शन करते हुए नजर आने वाले हैं। वैसे अमूमन फिल्म जो है वो फ्राइडे को रिलीज होती है, पर ये फिल्म बुधवार को रिलीज की जा रही है ताकि लंबा वीकेंड मिल सके। और आज से pathaan की एडवांस बुकिंग भी शुरू हो चुकी है। एक और मज़ेदार फैक्ट्स देखें तो इसे साइबेरिया के लेक बैकाल में शूट किया गया है, जहां के विजुअल्स बेहद शानदार रहे हैं, जो कि आप लोगों ने trailer में ऑलरेडी देख लिया है। तो वहीं जैसे कि हमने अपने एक रिपोर्ट में आपको पहले बताया था कि pathaan की एडवांस बुकिंग ने बाहर के कुछ देशों जैसे यूएई, जर्मनी और ऑस्ट्रेलिया में रिकॉर्ड तोड़ बुकिंग की है। तो साथ ही यूएई में शाहरुख ने अपने ही फिल्म रईस का रिकॉर्ड ब्रेक कर दिया है। और आखिरी फैक्ट्स ये है कि फिल्म हिंदी के साथ साथ तमिल और तेलुगु में भी रिलीज होगी, जिसके लिए शाहरुख ने साउथ सुपरस्टार जैसे रामचरण और कई लोगों को trailer को रिस्पेक्टिव लैंग्वेज में लॉन्च के लिए कहा है। अब फैक्ट्स को जानने के बाद तो लग रहा है कि फिल्म कुछ तो कमाल जरूर करेगी। Well, that's it for now. For more updated entertainment news please log in our website W W W dot the J B T dot com.